आज की वीडियो में vinca और जो portulaca plant है, दोनों की केयर बताऊंगी। साथ ही साथ बरसात में इसको कैसे सेफ रखना है, अपने plant को मरने से बचाना है, उसके बारे में भी मैं आपको बताऊंगी। तो सारी डिटेल जानने के लिए वीडियो में बने रहिएगा। चलिए फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? love for gardening में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो जो portulaca होता है और vinca, ये दोनों ही plant बहुत ज़्यादा मात्रा में फूल देते हैं और कितना भी गर्मी पड़ रहा हो, तेज़ हो, टेम्परेचर चाहे कितना भी हाई हो, इनके ऊपर कोई भी गलत असर नहीं पड़ता है, क्योंकि बहुत गर्मी होती है तो इनके ऊपर बहुत ज़्यादा फूल आते हैं। तो जितनी भी अच्छी गर्मी होगी उतना ही फ़ायदा इन Plants को पहुंचेगा। इतने हार्डी plant होते हैं और हीट को बहुत ही अच्छे से ये हैंडल भी कर लेते हैं। इसीलिए आप देखिए इतनी तेज़ गर्मी के होने के बाद भी plant में बहुत ज़्यादा मात्रा में फूल आए हुए हैं। लेकिन जब बरसात का मौसम शुरू होता है तो वो समय इनके लिए बहुत कष्टदायी और बहुत मुश्किल समय होता है, क्योंकि ओवर वाटर से ये मर जाते हैं, इनमें फंगस लग जाती है, इसमें कीड़े आ जाते हैं और धीरे धीरे ये दोनों ही plant ख़त्म हो जाएंगे। तो इसके लिए हमें अपने plant को ऐसी जगह रखना होगा जहाँ पे इसको धूप भी मिलती रहे, साथ ही साथ बरसात का ज़्यादा पानी भी ना मिले। तो जैसे कोई शेडी एरिया है जहाँ पे ऊपर छत वगैरह हो तो वहाँ से क्या होगा कि इनके ऊपर बारिश का पानी ज़्यादा नहीं आएगा, लेकिन धूप इन्हें सामने से मिलती रहेगी। तो शेडी एरिया का मतलब है ऐसी जगह जहाँ पे थोड़ी छत हो ऊपर से, लेकिन नीचे वो एकदम खुला हो, किसी कमरे में ना हो। वेल ड्रेन सॉइल का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ये देखिए, ये जैसे मिट्टी आप देख रहे हैं, ऐसी मिट्टी की जिसमें पानी डालो और वो तुरंत ड्रेनेज होल से बाहर चला जाए, ज़्यादा देर टिके ना जड़ों पे या मिट्टी में। तो इसीलिए वेल ड्रेन सॉइल का रेशियो मैं आपको अक्सर बताती रहती हूँ। तो इसको भी आपको जैसे 40% नॉर्मल garden की सॉइल, 30% रिवर सैंड या बजरी और 30% आप कंपोस्ट लेके इसका जो मिट्टी होता है वो तैयार करेंगे तो फिर पानी इसमें ज़्यादा देर तक नहीं टिकेगा, क्योंकि कम पानी चाहिए होता है इस plant को, ओवर वाटर से ये मर सकता है। साथ ही साथ अगर आपने ये चीज़ नहीं की है तो आप चाहें ना तो ऊपर एक सैंड की या बजरी की लेयर कर दीजिए, तो इससे क्या होगा, पानी टिकेगा नहीं, छन के वापस नीचे चला जाएगा। साथ ही साथ जो छोटे मोटे फूल सूख जाते हैं उनको रिमूव कर लीजिए, पत्तियां अगर जैसे सूख रही हैं तो उन्हें हटा लीजिए। और हाँ, बरसात के मौसम में आपको ध्यान रखना है कि जो vinca और का जो plant है, खासकर vinca की बात कर रही हूँ मैं, उसके नीचे की जितनी भी लीव्स हैं ना वो आप हटा दें। अगर नीचे की लीव्स आप हटा देंगे तो उससे क्या होगा कि नीचे हवा पास होती रहेगी, तो ऐसे में फंगस की जो प्रॉब्लम आती है वो नहीं रहेगी। जब हवा नीचे से आर पार होती रहेगी तो वहाँ पे ड्राइनेस बनी रहेगी, नमी उतनी नहीं रहेगी और ज़्यादा देर तक नमी रहने से ही फंगस लगता है और ज़्यादा देर तक नमी रहने से वहाँ पे जो कीड़े होते हैं ना, इंसेक्ट्स, वो भी टिक जाते हैं। तो इसीलिए नीचे के जो पत्ते हैं वो आप हटा दीजिए। देखिए मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ, जो सिर्फ नीचे की लीव्स हैं मैं उन्हें ही हटा रही हूँ। अब नीचे की लीव्स चाहे नई हो चाहे पुरानी हो, आपको सब हटा देनी है।
और उसके बाद फिर मिट्टी को कम से कम 10 से 15 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देना है। अब खाद की बात कर लेते हैं। तो देखिए, खाद तो वैसे तो इसको बहुत ज़्यादा खाद की ज़रूरत नहीं पड़ती है, लेकिन क्योंकि अब इसका फ्लावरिंग सीज़न चल रहा है तो ऐसे में थोड़ा सा हमें इसको जो खाद ऐसी देनी पड़ेगी जिससे इसमें फूल ज़्यादा मात्रा में आए और जैसे कि बरसात आने वाली है तो plant के अंदर अंदर जो इम्यूनिटी सिस्टम है वो स्ट्रांग हो जाए, मतलब कि छोटी मोटी प्रॉब्लम्स को वो खुद ही हैंडल कर ले, उसके लिए हमें ज़्यादा एफर्ट डालने की ज़रूरत ना पड़े। तो सबसे पहले इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग करने के लिए, मिट्टी को रिच बनाने के लिए, पावरफुल बनाने के लिए हम यहाँ पे डालेंगे जाइम के कुछ दाने। तो मैंने एक छोटा चम्मच जाइम लिया है, क्योंकि पॉट मेरा बहुत छोटा है तो इसीलिए मैं बहुत ज़्यादा मात्रा में नहीं ले रही हूँ। तो मैंने एक छोटा चम्मच यहाँ पे जाइम के दाने लिए हैं और उनको चारों तरफ मिट्टी में फैला दिया है। जाइम से plant की मिट्टी बहुत रिच बनती है, plant के अंदर इम्यूनिटी सिस्टम जो होता है वो काफ़ी स्ट्रांग हो जाता है। और उसके बाद मैंने यहाँ पे एक छोटा चम्मच एनपीके का ज़ीरो ज़ीरो फिफ्टी लिया है। देखिए, मैं हमेशा आपको ऑर्गेनिक खाद के बारे में बताती हूँ, वो बात सही है, लेकिन कभी-कभी थोड़ा सा केमिकल खाद देने से क्या होता है ना कि plant, और फिर ये गर्मी का plant है तो गर्मी के plant में हम थोड़ी सी केमिकल खाद दे सकते हैं, थोड़ी मात्रा में, जितना मैं बता रही हूँ उतना, हमेशा नहीं देना है। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे एक चम्मच, छोटा चम्मच हमें ज़ीरो ज़ीरो फिफ्टी ले लेना है एनपीके का और उसको मिट्टी में मिक्स करके अभी हम इसको खाद को देंगे। तो इससे क्या होगा ना कि plant में स्ट्रांगनेस भी आएगी, प्लस फ्लावरिंग भी बहुत ज़्यादा होगी, क्योंकि ज़ीरो ज़ीरो फिफ्टी का मतलब है इसमें पोटेशियम ज़्यादा है और पोटेशियम ज़्यादा होता है तो plant में फूल ज़्यादा मात्रा में आते हैं। लेकिन अगर आपका plant अभी बहुत छोटा है, जैसे कि मैं अपना एक plant दिखाती हूँ, तो ये देखिए, ये vinca का एक बहुत छोटा plant है और ये अपने आप ही ग्रो हो गया। आई थिंक सीड पड़ा होगा शायद पहले का ही कुछ, तो ये अपने आप ही ग्रो हो गया है। तो इसके लिए मैंने क्या किया, देखिए इसमें अभी हम पोटैश नहीं डालेंगे क्योंकि अभी इसको ग्रोथ की ज़रूरत है, अभी ये बहुत छोटा है। तो ऐसे में इसकी गुड़ाई करके हम यहाँ पे पहले तो वर्मी कंपोस्ट का इस्तेमाल करेंगे। तो वर्मी कंपोस्ट या गोबर की खाद जो भी आपके पास है आप डाल सकते हैं। तो एक मुट्ठी यहाँ पे मैंने वर्मी कंपोस्ट का इस्तेमाल किया है और फिर उसके बाद मैंने यहाँ पे लगभग आधा चम्मच नीम की खली का इस्तेमाल किया है। तो क्योंकि ये अभी बहुत छोटा है तो इसमें हम बहुत ज़्यादा खाद नहीं डालेंगे। इसमें यहाँ पे मैंने सिर्फ नीम की खली और वर्मी कंपोस्ट लिया है ताकि plant की जो ग्रोथ है वो ज़्यादा अच्छे से आ जाए। फूल तो हम आगे चल के ले लेंगे जब ये plant थोड़ा और बूशी हो जाएगा, इसमें नई नई ब्रांचेस आ जाएंगी। इतने ही छोटे से plant में हमें कितने फूल मिल जाएंगे, तो उसके लिए हमें न्यू ब्रांच चाहिए। तो न्यू ब्रांचेस के लिए हमें वर्मी कंपोस्ट का इस्तेमाल करना होगा। एक चीज़ और है, इसमें इंसेक्ट्स तो बहुत कम लगते हैं पर फंगस बहुत तेज़ी से लगता है। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे क्या किया है, एक लीटर पानी में मैंने लगभग एक बटा चार चम्मच, छोटे चम्मच की बात कर रही हूँ मैं, मैंने यहाँ पे साफ फंगिसाइड लिया है। तो अगर आपके पास साफ फंगिसाइड नहीं है तो आप यहाँ पे जो दालचीनी होती है उसका पाउडर बना के और उसको पानी में मिक्स करके और फिर आप उसका स्प्रे कर सकते हैं या फिर मिट्टी में भी डाल सकते हैं। उससे क्या होता है ना कि plant में अगर मिट्टी में कोई फंगस है तो वो भी ठीक हो जाएगा और अगर पत्तों में या स्टेम्स में कहीं कोई फंगस लगा होगा तो वो भी ठीक हो जाएगा। तो इसका स्प्रे आपको ज़रूर करना है और मिट्टी में डाल देना है 20 से 25 दिन में एक बार। लेकिन हाँ, जब बरसात का मौसम शुरू होता है तो उस समय आपको तब डालना है जब आपको लगे कि बारिश रुक गई है और कम से कम एक दिन तक अब बारिश नहीं होगी तो ही आप डालें। लेकिन अगर बारिश हो जाती है तो आपको फिर से इसको इस्तेमाल करना होगा, क्योंकि 24 घंटे तो हमें चाहिए इसका जो रिजल्ट होता है उसको देखने के लिए। क्योंकि अगर आप पहले ही, मतलब जैसे आप अभी आपने स्प्रे किया और तुरंत 2-4 घंटे में बारिश हो गई तो वो असर नहीं आ पाएगा plant में जो हम चाहते हैं। तो इसके लिए ऐसा टाइम चुने कि आपको लगे कि हाँ अब एक एक दिन तक या 24 घंटे तक बारिश नहीं होने वाली है, तभी आप उसका स्प्रे कर दें तो फिर प्रोटेक्शन मिल जाएगी। देखिए, Portulaca के plant में आप बहुत ज़्यादा गुड़ाई नहीं कर सकते क्योंकि एक समय के बाद ये फैल जाती है काफ़ी हद तक। तो वहाँ पे फिर आप क्या करें ना, जो वर्मी कंपोस्ट और नीम की खली है और जाइम एक चम्मच, इसको आप 2 दिन के लिए भिगा दीजिए और 2 दिन भिगाने के बाद फिर इसमें दुगना पानी ऐड करके और ये आप मिट्टी में इस, इस तरीके से डाल दीजिए जैसे मैं इस समय वीडियो में डाल रही हूँ। तो इससे क्या होगा, रिजल्ट आपको सेम मिलेगा, बस आपको गुड़ाई करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि Portulaca plant बहुत बुशी हो जाता है। मेरे Plants में तो फिर भी मिट्टी दिख रही है, बहुत से Plants ऐसे होते हैं जिनमें इतना फैल जाता है कि मिट्टी बिल्कुल भी दिखाई नहीं देती है, तो वहाँ पे आप मिट्टी में सॉइल में ऊपर से खाद नहीं डाल सकते। तो ऐसे में लिक्विड खाद जो होती है वो काफ़ी अच्छी होती है, वर्क भी करती है। और हाँ, जो सूखे फूल हैं वो भी आपको Portulaca के हटाने होंगे क्योंकि इसी बहाने छोटी छोटी सी पिंचिंग हो जाती है और जितना आप इसको पिंच करते रहेंगे ना उतना ही इसमें मल्टीपल ब्रांचेज आएंगी और उतना ही ज़्यादा फिर इसमें फूल भी देखने को मिलते हैं। सारी डिटेल जानकारी बता दी है, उसके बाद भी कोई क्वेश्चन कंफ्यूजन होगा तो आप कमेंट करिएगा। कैसा लगा मेरा आज का ये वीडियो मुझे ज़रूर बताइएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और plant से रिलेटेड अगर कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट के थ्रू मुझसे बात कर सकते हैं। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।